लेकिन एक और इम्पॉर्टेंट बैठक होने वाली है आने वाले हफ्ते में। 28 और 29 जून को होने वाली GST Council की बैठक में क्या कुछ हो सकता है, बैठक का एजेंडा क्या है, एक्सक्लूसिव खबर के साथ हमारे संवाददाता प्रकाश प्रियदर्शी हमारे साथ। प्रकाश, बताएं GST Council की इंपॉर्टेंट मीटिंग होने वाली है, मीटिंग से पहले क्या अपडेट्स मिल रहे हैं हमें?
देखिए, 28 से 29 जून को GST Council की अहम बैठक चंडीगढ़ में होने जा रही है, जो कि काफ़ी अहम बैठक है। इसमें कई ऐसे मसले हैं जिस पर चर्चा हो सकती है, कुछ बड़े फैसले भी हो सकते हैं। सबसे अहम मसला है GST कॉम्पनसेशन से संबंधित। हालांकि औपचारिक रूप से इस एजेंडे में शामिल नहीं किया जाएगा, लेकिन हमें सोर्स बता रहे हैं कि राज्य सरकारें इस मसले को काफ़ी प्रमुखता से उठाएंगी, क्योंकि 30 जून के बाद जो GST कॉम्पनसेशन है उसकी मियाद ख़त्म हो रही है और GST लागू करने से राज्यों को जो आर्थिक नुकसान हो रहा है उसके बदले में मुआवजा उन्हें नहीं मिलेगा, क्योंकि नियमों के हिसाब से पाँच साल की जो अवधि है वो समाप्त हो रही है। लेकिन कोविड की वजह से और फिर अब ग्लोबल क्राइसिस की वजह से जो महंगाई बढ़ी है उसकी वजह से राज्यों के राजस्व का काफ़ी नुकसान हो रहा है। लिहाजा वो इस बात की मांग कर रहे हैं कि कम से कम पाँच साल तक के लिए GST कॉम्पनसेशन की जो मियाद है उसमें बढ़ोतरी कर दी जाए। इसके अलावा जो कंपोजिशन कंपोजिशन स्कीम है उसके दायरे को भी बढ़ाने का फैसला हो सकता है और इसे इसका फ़ायदा जो है ऑनलाइन सेलर्स को भी दिया जा सकता है। अभी इसका फ़ायदा जो है सिर्फ ऑफलाइन सेलर्स को मिलता है, लेकिन जो भी सेलर्स जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से रजिस्टर्ड हैं उन्हें इसका फ़ायदा नहीं मिल रहा है, जिसके तहत डेढ़ करोड़ रुपए तक अगर टर्नओवर है किसी टैक्स पेयर्स का तो वो सिर्फ एक परसेंट सालाना टैक्स चुकाकर वो मंथली GST रिटर्न फाइल करने से बच सकते हैं। ये फ़ायदा जो है ऑनलाइन सेलर्स को भी दिया जा सकता है। इसके अलावा कई कई और मसले हैं जो कि इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर से संबंधित है, जिसमें सोलर वाटर हीटर है, फिनिश्ड लेदर है, प्रिंटिंग इंक है, जिस पर जो इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर है उसमें करेक्शन जो है, करेक्शन का फैसला GST Council कर सकती है। Online gaming, casino, horse racing पर जो GST है उसमें उसके स्ट्रक्चर में बदलाव का फैसला हो सकता है, क्योंकि ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने पहले ही इस GST स्ट्रक्चर में को बढ़ाकर 28 परसेंट करने की सिफारिश जो है वो GST Council से कर चुकी है।
ओके, ठीक है। तो यहाँ पे प्रकाश आपको GST Council के रिगार्डिंग कुछ खबरों का सेंस देते हुए दिख रहे हैं, लेकिन बाजार के अंदर आप।